दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल careertechfunda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं CITS Entrance Exam के लिए जो हमारे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड की important objective question answer series चल रही है, उसी के अंतर्गत ये आज की हमारी दसवीं क्लास है। इससे पहले की नौ क्लासेस हो चुकी हैं जिसे आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कंड्यूट पाइप कैसे निर्दिष्ट किए जाते हैं? कंड्यूट पाइप कैसे निर्दिष्ट किए जाते हैं? तो आउटर डायामीटर से जो है इसको निर्दिष्ट किया जाता है। आउटर डायामीटर किसमें? एम एम में, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पुनः तार बंधने योग्य फ्यूज के लिए फ्यूजिंग फैक्टर क्या है? यानी what is the fusing factor for rewirable fuse, ठीक है। तो इसके लिए क्या है, फ्यूजिंग फैक्टर क्या होता है? 1.4 होता है, ठीक है। 1.4 हमारा फ्यूजिंग फैक्टर होता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the purpose of underwriters knot for pendant holder connection. Pendant holder संयोजन के लिए अंडर राइटर की गांठ का उद्देश्य क्या है? तो इसे reduce the strain from the terminals of accessories, यानी सामान के टर्मिनलों से तनाव को कम करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? What is the type of fuse. Fuse कौन से प्रकार का आता है? ये जो फ्यूज दिख रहा है ये किस प्रकार का फ्यूज है? तो ये है high rupturing, high rupturing capacity fuse, fuse, ठीक है। ये हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज है, ठीक है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what is the name of electrical accessories. ये जो इलेक्ट्रिकल एसेसरीज दिख रही है, विद्युत सामग्री दिख रही है, इसका नाम क्या है? तो ये है एडिशन, जो है एडिशन स्क्रू टाइप होल्डर, ठीक है, एडिशन स्क्रू टाइप होल्डर, ठीक है, एडिशन स्क्रू टाइप होल्डर है। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? What is the name of symbol used in wiring circuit. Wiring परिपथ में प्रयुक्त प्रतीक का नाम क्या है? तो ये है प्लग एंड सॉकेट। क्या है? प्लग एंड सॉकेट है, ठीक है, यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, switch type of load is protected by the L series MCB, यानी एल श्रेणी एमसीबी के द्वारा किस प्रकार के भार को सुरक्षित किया जाता है? तो यहाँ पर गीजर, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which type of switch is used in the circuit, किस प्रकार का स्विच सर्किट में उपयोग करते हैं? तो टू वे स्विच का यूज करते हैं इस सर्किट में। ठीक है, टू टू वे स्विच का, ठीक है, टू वे स्विच का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the effect of low current rated cable used to connect higher current load, यानी कम धारा रेटेड केबल को उच्च धारा भार में जोड़ने का जोड़ने का क्या प्रभाव होगा? तो ये cable damage due to heat, गर्मी के कारण क्या होगा, केबल खराब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। What is the name of the conduits accessories, यानी कंड्यूट सामग्री का क्या नाम है, इस कंड्यूट सामग्री को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं इंस्पेक्शन बेंड। इसको क्या बोलते हैं, इंस्पेक्शन बेंड बोलते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ से सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का? नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many two way switches with intermediate switch are used to control one lamp from three different places, यानी मध्यवर्ती स्विच के साथ कितने टू वे स्विच एक लैंप को तीन अलग अलग स्थानों से नियंत्रित करने के लिए उपयोग किए जाते हैं? तो दो स्विच का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the what is the advantage of concealed wiring, concealed wiring का क्या फ़ायदा है? तो ये प्रोटेक्शन अगेंस्ट मॉइस्चर, नमी से हमें क्या करता है, सुरक्षा प्रदान करता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the name of the diagram, आरेख का क्या नाम है, इस आरेख को क्या कहते हैं? तो इसको सर्किट डायग्राम कहते हैं। क्या नाम है, सर्किट डायग्राम बोलते हैं। ठीक है, यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the fusing factor for high rupturing capacity fuse, यानी एचआरसी फ्यूज हेतु फ्यूजिंग गुणांक क्या होता है? तो ये 1.1 होता है। ठीक है, fusing factor, option number B सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which type of relay can be operated at both AC and DC, यानी किस प्रकार के रिले को एसी और डीसी दोनों में संचालित किया जा सकता है? तो ये इम्पल्स रिले का, ठीक है, आवेग रिले का यूज एसी और डीसी दोनों में संचालित किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the name of the accessories used in electrical appliances, यानी विद्युत उपकरण में प्रयुक्त सामग्री का क्या नाम है। इस सामग्री को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं, जो दिख रहा है आपको फिगर में, इसको क्या कहते हैं? Iron connector with direct entry. ठीक है, क्या कहते हैं? Iron connector with direct entry. ठीक है, तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the name of the accessories symbol, सामग्री प्रतीक का क्या नाम है, इस सिंबल को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं multi point multi position with switch single pole. ठीक है, multi point position switch single pole कहते हैं। तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the purpose of the flexible cord in domestic wiring, यानी घरेलू तारों में लचीली तारों का क्या उद्देश्य होता है? तो इसका उद्देश्य होता है कनेक्शन ट्रांसपोर्टेबल अप्लायंसेज, यानी ट्रांसपोर्टर पोर्टेबल उपकरण कनेक्शन। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ से डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का क्या है कि which type of circuit breaker is used above hundred ampere current rating, किस परिपथ भंजक का उपयोग जो है हंड्रेड एम्पियर की धारा रेटिंग से ऊपर किया जाता है? तो किसका यूज किया जाता है? तो यहाँ पर मोल्डेड केस सर्किट ब्रेकर का, एम सी सी बी का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आज का, what is the purpose of tin coating on copper fuse wire, तांबे के फ्यूज तार पर टिन कोटिंग का क्या उद्देश्य है? तो ये prevent oxidation of copper wire, यानी तांबे के तार को क्या करता है, ऑक्सीडेशन से बचाता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is the name of the four insulated conductors group, चार कुचालित चालकों के समूह का क्या नाम है? तो इसे कहते हैं क्वाड। ठीक है, क्वाड कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, how many two way switches are required in godowns wiring circuit to control four lamps, यानी चार लैम्प को नियंत्रित करने के लिए गोदाम वायरिंग सर्किट में कितने दो तरह के स्विच आवश्यक होते हैं? तो इसमें तीन स्विच आवश्यक होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Why tree system of wiring most suitable for moisture multi storied building. ठीक है, बहुमंजिला इमारत के लिए तारों की ट्री प्रणाली सबसे उपयुक्त क्यों है? तो इसका उपयुक्त, ये सबसे उपयुक्त क्यों होता है? क्योंकि easy in fault finding with many fuses, यानी कई फ्यूज के साथ जो दोष होता है कभी-कभी वायर में, तो वो ढूँढने में क्या होता है, सरलता होती है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ से डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which is used a filler material for fixing screw hole on ceiling. Ceiling में स्क्रू को छेद भरने हेतु भराव पदार्थ के रूप में किसका यू जो होता है यूज किया जाता है? तो इसमें नायलॉन का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि what is the symbol indicates, या प्रतीक क्या इंडिकेट करता है? तो ये क्या इंडिकेट करता है? सीलिंग फैन को इंडिकेट करता है, यानी ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? रिले का नाम क्या है? ये जो रिले आपको दिख रहा है, इस रिले को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं ड्राई रीड रिले। ठीक है, क्या बोलते हैं? Dry reed relay. Option number B सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is the name of the diagram? आरेख का, ये जो आरेख दे रखा है इसका नाम क्या है? तो इसे क्या कहते हैं? इंस्टॉलेशन प्लान। क्या बोलते हैं? इंस्टॉलेशन प्लान। ठीक है, तो यहाँ से ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Where the iron clad double pole main switch is used, यानी आई सी आई सी डी पी मुख्य स्विच का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो इसका यूज किया जाता है सिंगल फेज डोमेस्टिक इंस्टॉलेशन में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही हो जाएगा, एकल फेज घरेलू स्थापना में। ऑप्शन नेक्स्ट क्वेश्चन है, which electrical accessories belong to general classification of accessories. कौन सी विद्युत सामग्री सामानों के सामान्य वर्गीकरण से संबंधित है? तो सीलिंग रोजेस जो हैं वो क्या है? सामानों के सामान्य वर्गीकरण से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही हो जाएगा। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है? आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि which is the apply application of DC series MCB. DC श्रृंखला में एमसीबी का अनुप्रयोग कौन सा है? तो ये लोकोमोटिव्स में इसका यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई क्लास के लिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही क्लासेस पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।